ओम विष्णवे नमः। नमस्कार भक्तों, आप सभी का स्वागत है आपके चैनल पे। तुलसी विवाह कब है और पूजा कब करें, शुभ मुहूर्त क्या रहेगा, संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में आज आपको देने वाले हैं, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। दी हुई जानकारी अच्छी लगे तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की देव उठनी एकादशी के दिन माता तुलसी का विवाह किया जाता है शालिग्राम प्रभु के साथ। तो शालिग्राम भगवान के साथ विवाह करते समय कुछ बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए। एक बार भी जिसने अपने जीवन में माता तुलसी का विवाह संपन्न किया हो, उसकी सभी इच्छाएं पूरी होती हैं और सभी कष्टों का नाश होता है। अविवाहिता लोग तुलसी माता का विवाह संपन्न कराते हैं तो उनका जल्दी विवाह होने का योग बनता है। अगर दाम्पत्य जीवन में शांति नहीं है, पुत्र की प्राप्ति नहीं है, मधुरता नहीं आ रही है दाम्पत्य जीवन में, तो ऐसे लोगों को भी तुलसी माता की विवाह का आयोजन अवश्य ही करना चाहिए। अब इस बार 12 नवंबर मंगलवार के दिन तुलसी विवाह कराया जाएगा और 13 नवंबर बुधवार को भी तुलसी विवाह कराया जाएगा। देखिए, बहुत सारे लोग एकादशी वाले दिन विवाह कराते हैं, बहुत सारे लोग द्वादशी वाले दिन विवाह कराते हैं, बहुत सारे लोग सुबह सुबह ब्रह्म मुहूर्त में विवाह कराते हैं और बहुत सारे लोग शाम के समय, प्रदोष काल के समय, गोधूली बेला में भगवान की पूजा आराधना करने के बाद उनका विवाह संपन्न करते हैं। आपके यहाँ जैसा होता होगा आप वैसा करिएगा। आपको अगर नहीं पता है कि आपके यहाँ कैसा होता है और आप पहली बार करना चाहते हैं तो मेरी मानिए अपनी सुविधा के अनुसार एक साल जैसा आपने किया, यानी अगर आप सुबह साढ़े पाँच छः बजे कार्तिक स्नान कर रहे हैं तब उठ करके आप विवाह करवा सकते हैं। आप चाहें तो शाम को विवाह करवा सकते हैं। विवाह कैसे करवानी है उसकी वीडियो पहले ही मैंने अपलोड कर दी है। आज बात करेंगे शुभ मुहूर्त के बारे में। और दूसरा कि बहुत सारे लोगों के मन में ये सवाल चल रहा है कि मंगलवार का दिन है तो क्या तुलसी माता में जल समर्पित किया जाए। देखिए, तुलसी विवाह के दिन तुलसी माता को जल चढ़ाया जा सकता है पीतल के लोटे से। देख, रविवार और एकादशी और मंगलवार के दिन तुलसी माता में जल नहीं चढ़ाया जा सकता है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार रविवार के दिन तुलसी माता भगवान विष्णु के लिए निर्जला व्रत रखती हैं और एकादशी तिथि वाले दिन वो भी व्रत रखती हैं। तो इसलिए ये नहीं कहा जा सकता कि आपको एकादशी वाले दिन तुलसी माता में जल समर्पित करना है। अब आपने ध्यान क्या रखना है कि जब आप जल चढ़ाएं, स्नान करवाना है, आपको जल समर्पित ही करना है, तो आप स्नान के लिए कोई कन्या जब विवाह में बैठती है तो वो स्नान करती है। भक्तों, आपके मन में असमंजस है कि आज मंगलवार का दिन है, आज एकादशी का दिन है, बहुत सालों से ये होता आ रहा है, जा ऐसे करते आ रहे हैं। आपको तुलसी के क्यारे में जल समर्पित नहीं करना है, आपको एक पीला बर्तन लेना है जो कि रहेगा आपका पीतल का, जैसे मटका, कलश, मिट्टी का आप भी ले सकते हैं, पीतल का भी ले सकते हैं। उसमें शालिग्राम प्रभु को स्नान कराने के बाद आप माता तुलसी के ऊपर वो जल डालिए। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार वर के स्नान किए हुए जल से कन्या का स्नान कराया जाता है। ये आप स्नान के रूप में माता तुलसी को साफ करने के लिए वो जल चढ़ा रहे हैं, ना कि उनके ग्रहण करने के लिए ये जल आप समर्पित कर रहे हैं। हालांकि गमला है, लेकिन आप भाव देखिए अपना, आप ऊपर से जल माता रानी को बिल्कुल स्वच्छ करने के लिए आप निसंकोच होकर के जल चढ़ाइए, इसका आपको कोई पाप दोष नहीं लगने वाला है। आप स्नान करा रहे हैं उन्हें तो आप स्नानियम समर्पयामि के भाव से आप जल समर्पित करिए। पूजा होने के बाद नैवेद्य चढ़ाएंगे, सारी चीज़ें चढ़ाएंगे। अगले दिन आप फिर से गमले में थोड़ा सा जल जरूर चढ़ा दीजिएगा। इससे जो आपने अगर दान दिया है जिसे गमला, उससे भी आप बोल दीजिएगा कि भाई जल समर्पित कर दो। अगर आपने दान नहीं दिया है, घर में रखा है, तो आप ज़रूर से जल समर्पित कर दीजिएगा बुधवार वाले दिन। अगर आप बुधवार वाले दिन विवाह करवा रहे हैं तब तो कोई दुविधा ही नहीं है। तो आप समझ गए, आपको स्नान के रूप में उनके ऊपर जल चढ़ाना है, ना कि उनको ग्रहण करने के लिए आपको जल चढ़ाना है। अपने मन में कोई भी संशय लाए बिना आप तुलसी विवाह बहुत ही धूमधाम से करिए। 12 नवंबर को तुलसी विवाह का आयोजन अगर आप कर रहे हैं तो शाम का पूजा का समय रहेगा आपका पाँच बज के तीस मिनट से सात बज के पचास मिनट तक का। तेरह नवंबर बुधवार को आप पूजा करना चाह रहे हैं, विवाह करना चाह रहे हैं, तो शाम चार पचास से लेकर के छः बजे के बीच में छः बीस तक आपकी पूजा संपन्न हो जानी चाहिए। पूजा करने का, विवाह कराने से पहले देव उठाने एकादशी है, तो आप भगवान को ज़रूर से थाली बजा के उठाइए। आपके घर में शालिग्राम भगवान है, विष्णु भगवान की कोई मूर्ति है तो उन्हें पहले सुला दीजिए और उसके बाद थोड़ी देर के बाद अगर आपने पट बंद किया है तो उसे खोल दीजिए और उन्हें उठा दीजिए। उसके बाद आप विवाह संपन्न करिए। तो ये थी छोटी सी जानकारी। जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए। हर हर महादेव।